बिग बॉस 12 को शुरू होकर एक महीना गुजर चुका है। शो की ETRP के लिए बिग बॉस के मेकर्स नए-नए हदकंडे अपनाते रहते हैं। इस बार वीकेंड के वार में डवल एविक्षिन कर, बिग बॉस ने सभी को हैरान कर दिया। शो के इस अफते अनूप जलोटा और सभा खान को घर से बेघर कर दिया गया। अनूप जलोटा ने किया बड़ा खुला सा। सुरुष्टी और सुर्भी इस अफते सेफ हैं। जब तक अनूप घर के अंदर थे, तब तक जसलीन और उनके रिलेशन की चर्चा घर के अंदर से लेकर बाहर तक थी, लेकिन अब अनूप जलोटा घर से बाहर आ चुके हैं। उनसे सबसे पहले उनके और जसलीन के रिलेशन के बारे में ही सवाल किया गया तब अनूप चलोटा ने कुछ चौकाने वाले खुलासे किये शो के स्क्रिप्टिड होने का किया दावा अनूप ने कहा कि उनके और जसलीन के बीच कोई रिलेशनिशिप नहीं है साड़े तीन साल से जसलीन को डेट करने की बाद छूटी है अनूप ने बिग बॉस के स्क्रिप्टिड होने की बाद कही उन्होंने कहा कि स्क्रिप्ट के कारड जसलीन ने शो में बताया कि वो अनुप को तीन साल से डेट कर रही है उन्होंने बताया कि पहले ये शो जसलीन को ही ओफर किया गया था जसलीन ने मुझसे कहा कि मुझे बिग बॉस को ओफर आया है लेकिन उनकी मांग है कि जोड़ीदार ही घर में आएंगे क्या आप मेरे जोड़ीदार बनकर शो में चलेंगे मेरे पास समय नहीं था इसलिए मैंने इंकार कर दिया इसके बाद जसलीन के पिता केसर ने मुझे घर बुलाया केसर मेरे अच्छे दोस्त है उन्होंने मुझे जसलीन के साथ बिग बॉस के घर में चलने के लिए मनाया उनके बार-बार कहने पर मैं तयार हो गया शो में जाने से पहले हमने ये तै किया कि हम गुरु शिष्ष बनकर घर के अंदर जाएंगे जसलीन के पिता मेरे अच्छे दोस्त है अनूप जलोटा आगे कहते हैं प्रीमियर से छे दिन पहले शो के मेकर्स ने जसलीन को बुला लिया प्रीमियर के दिन हमारी कोई बात्चत नहीं हुई 15 सितंबर को जब मैं प्रीमियर में पहुँचा तो मैंने शो में बताया कि जसलीन मेरी स्टुडेंट है लेकिन जसलीन ने आकर कहा कि हम दोनों रिलेशिंशिप में है ये सुनकर मैं भी चौप गया शायद छे दिन पहले मेकर्स ने जसलीन को समझा बुजा कर कहा होगा कि गुरु शिश रिलेशिन से हमारा शोर नहीं चलेगा उनके कहने पर जसलीन ने प्रिमेर पर आकर हमारे रिलेशिन की जूटी कहानी बताई मेरे घरवाले और दोस्त भी हैरान थे मेरी फैमिली तो जसलीन को जानती तक नहीं डेट पर जाना भी पहले से प्लैन था जलोटा ने ये भी खुलासा किया कि बिग बॉस के घर में डेट पर जाना भी प्लैन था साथ ही नॉमिनेशन के बाद और सीक्रेट नूम में उन्होंने जसलीन को लेकर जो नाराज़गी दिखाई वो सब भी स्क्रिप्ट के तहत हुआ अनूप जलोटा के इस खुलासे से ये तो जाहर है कि बिग बॉस का पूरा शो स्क्रिप्टिड होता है क्या सच है और क्या जूट ये पता लगाना बहुत मुश्किल है सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं